Everyone, welcome back to Lalita's English classes. Daily use के sentences अगर आप इनको सीखते हैं तो आप अपनी English को बहुत जल्दी इंप्रूव कर सकते हैं बिना किसी ग्रामर को सीखे। तो आज हम सीखेंगे फ़ोन पर बोले जाने वाले कुछ ऐसे डेली के sentences जो आप बहुत ज़्यादा हिंदी में यूज़ करते होंगे। तो आइए सबसे पहले सेंटेंस से शुरुआत करते हैं जो है आपकी आवाज़ कट रही है। फ़ोन पर बात करते हुए अक्सर ऐसा होता है कि किसी की आवाज़ हमें कट कट कर सुनाई देती है, तो हम हिंदी में ऐसा कहते हैं कि आपकी आवाज़ कट रही है। English में सेंटेंस को आप ऐसे कहेंगे, your voice is breaking up, your voice is breaking up. Second जो हमारा सेंटेंस है वो है, ठीक है मैं फ़ोन रखती हूँ, ठीक है मैं फ़ोन रखती हूँ। Okay I am gonna hang up now, okay I am gonna hang up now. Gonna का मतलब गोइंग टू का शॉर्ट फॉर्म है, कॉन्ट्रेक्शन फॉर्म। अगला हमारा सेंटेंस है, उसने फ़ोन रख दिया। बहुत बार ऐसा होता है कि वो फ़ोन रख देते हैं, काट देते हैं, तो इसके लिए जो फ्रेज यूज होगा वो है he hung up the call या he hung up the phone, he hung up the phone. जो हमारा सेंटेंस है वो तो बहुत ज़्यादा हम यूज़ करते हैं, मेरी बैटरी ख़त्म हो गई। अक्सर ऐसा होता है कि जब हमें फ़ोन की ज़रूरत सबसे ज़्यादा होती है तब फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो जाती है और वो हमारे किसी काम का नहीं रहता है। तो इस सेंटेंस को हमें बोलना है कि हमारे मेरे फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई या मेरी बैटरी ख़त्म हो गई, तो आप कहेंगे my battery is dead, my battery is dead. अगला हमारा जो सेंटेंस है वो है माफ़ करना मैंने गलती से फ़ोन काट दिया, माफ़ करना मैंने गलती से फ़ोन काट दिया। तो आप इसे English में कहेंगे sorry I cut off the phone by accident, sorry I cut off the phone by accident. तो आप सभी इन sentences का रोज़ यूज़ करिए ताकि आपकी English इंप्रूव हो सके। और आज का वीडियो कैसा लगा ये भी बताइएगा। चैनल पर बहुत सारे ऐसे वीडियो हैं जो आपके लिए बहुत यूज़फुल होंगे, टेंस के, वॉइसेस के और स्ट्रक्चर्स के। आप उनको देखकर अपनी English को इम्प्रूव कर सकते हैं। कैसा लगा वीडियो ये ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। Thank you so much.